दोस्तों, आज मैं आप सभी को प्यार का साइकोलॉजी समझाने वाला हूँ, जिसे जान के आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, हर एक इंसान को अपनी ज़िंदगी में एक ना एक बार प्यार ज़रूर होता है। आपने भी कभी प्यार किया ही होगा। कुछ लोगों को तो एक से ज़्यादा बार प्यार होता है। कैसा अनजाना इंसान एक दिन में हमारे लिए सब कुछ बन जाता है। दोस्तों, वैसे तो प्यार अजीब चीज़ है, कभी भी किसी से भी हो सकती है। हम सभी अपने परिवार वालों, रिश्तेदारों और दोस्तों यारों से प्यार करते हैं। आज जो मैं बात करने वाला हूँ वह प्रेमी और प्रेमिका को लेकर। क्यों पराया इंसान अजीज हो जाता है? जो भी इंसान प्यार में होता है उसका दिमाग का एक हिस्सा सक्रिय हो जाता है, जिससे उन्हें यह लगता है कि मैं अब पहाड़ भी उठा लूँगा। इसके लिए वह किसी भी हद तक जाने को तैयार है। असल में तो प्यार एक नशे की तरह है, लत और जुनून बनकर सर चढ़ जाता है। ये तो आप भी जानते ही होंगे, प्यार अंधा होता है। जो इंसान प्यार में होते हैं तो उन्हें अच्छी बुरी की कोई समझ नहीं होती। आखिर ऐसा क्यों? वैज्ञानिकों का कहना है इन सब के पीछे इंसान के दिमाग में मौजूद फेनियर एथोइल एनिमा नाम के न्यूरोकेमिकल का हाथ है। यह रसायन प्यार में पड़े इंसान को उसके पार्टनर की गलती नज़रअंदाज करवाती है, उसे ऐसा अनुभव करवाता है कि वह ज़्यादा ही खुश है। यूं ही न्यूरोकेमिकल है जो प्रेमी और प्रेमिका को अलग बनाती है। असल में दोस्तों, यह रसायन हम सभी के दिमाग में होती है। हालांकि प्यार में पड़े इंसान कुछ ही ज़्यादा ही उत्पन्न होने लगता है। दोस्तों, न्यूरोकेमिकल का स्तर हमेशा एक जैसा नहीं रहता, हालांकि कुछ समय बाद ही गिरने लगता है। साल भर तक इसका प्रभाव पूरी तरह ख़त्म हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है प्यार ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, अभी भी आपके जहन में आ रहा होगा कि आखिर एक इंसान के प्यार में पड़ते कैसे हैं। इस विषय में बहुत सारे वैज्ञानिकों अपनी अपनी रिसर्च की और उनके अनुसार प्यार में होने के लिए संवेदना के अलावा कई और चीज़ें मायने रखती है। सबसे पहले इंसान की आंखें, और ये एक्सपेरिमेंट करके भी बताई, जहां कई सारे अनजान लड़की लड़के को 90 मिनट तक एक दूसरे से बात करने को कहा गया और फिर उसके बाद 4 मिनट तक सिर्फ उन्हें एक दूसरे के आंखों में देखने को कहा गया। यह एक्सपेरिमेंट कई सारे लोगों के साथ किया और उस एक्सपेरिमेंट में शामिल ज़्यादातर लोगों ये कहना था आंखों में देखने की वजह से सामने वाला व्यक्ति पर आकर्षित हुए थे। आप यकीन नहीं करेंगे कि चार कपल ने तो आपस में शादी भी कर ली। मोहब्बत में नाक एक अहम रोल अदा करती है, क्योंकि हर एक इंसानों के शरीर से अलग प्रकार के गंध निकलती है जो नाक के द्वारा दिमाग तक पहुंचती है और दिमाग से डिकोड करता है और फिर उसे अजनबी इंसानों की जेनेटिक की जांच करता है। ये सब किस प्रकार होता है ये तो हमें भी पता नहीं चल पाता, क्योंकि दिमाग अपना काम लगातार करता रहता है।
वैज्ञानिकों का कहना है कि किसी भी इंसान में आकर्षण की प्रक्रिया 80 सेकंड में चार मिनट से शुरू होती है। इस प्रक्रिया में 55 प्रतिशत योगदान हमारे बॉडी लैंग्वेज और पर्सनालिटी का होता है, अड़तीस प्रतिशत हमारे बातचीत का अंदाज का होता है और सात प्रतिशत इस बात पर निर्भर करता है आप बात में कितना कुशल है। वैज्ञानिकों के मुताबिक प्यार को तीन हिस्सों में विभाजित किया गया है, जिनमें से एक है तन की चाह, दूसरी है मन की चाह और तीसरी है जन्म जन्म की साथ। दोस्तों, पहले हिस्से की बात करें तन की चाह, जिससे अट्रैक्शन भी कहते हैं। दोस्तों, ये ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ वासना होती है जो सेक्स हार्मोन से निकलती है। सरल भाषा में कहे तो शारीरिक संबंध बनाने के लिए प्रेरित करती है। अगर बात करें दूसरे हिस्से की, जो मन की चाह, जिसे एप्रेशन कहते हैं। दोस्तों, ये जो चरण होती है इसके लिए डोपामाइन नाम का केमिकल जिम्मेदार है। जब यह रसायन सक्रिय होता है, प्यार जैसा फील होता है, जिसमें कुछ सूझता ही नहीं। रातों की नींद, दिन का चैन सब छिन जाता है। अब हम तीसरे हिस्से की बात करें, यानी कि जन्म जन्म का साथ या deeplove. ये हमारे जीवन में आकर्षण के बाद आता है, जब रिश्ता लंबे समय तक चलता है, जो deeplove होती है, लोगों के अंदर समझदारी पैदा करती है, लंबे समय तक साथ रहने के बरकरार रखती है। दोस्तों, आपको हम वैज्ञानिकों के अनुसार प्यार क्या आपको बता दिए। दोस्तों, आप एक बात जान लीजिए, प्यार का कोई परिभाषा नहीं होता है। जय जोहार।